स्टार्ट। सभापति महोदय, मैं सदन का अधिक समय नहीं लूँगा। मैं केवल एक दो बातों की ओर वित्त मंत्री और सरकार का ध्यान आकृष्ट करना चाहता हूँ। आज बिजली के मामले में राजस्थान की हालत बहुत नाजुक है। ख़ास तौर से पिछले पाँच सात दिनों से गाँवों में परेशानी बहुत बढ़ गई है। मैंने देखा है कि कई जिलों में पिछले कई दिनों से बिजली नहीं है। नतीजा यह हुआ है कि जो फसल बोई गई है उसको पानी नहीं मिल पाया है। वहाँ पहले से ही अकाल की स्थिति है। बिजली ठीक तरह से ना मिलने के कारण किसानों की फसल खराब हो रही है। इसलिए बिजली की ओर अधिक फैलाने की बात को छोड़कर सरकार उसकी पूर्ति को नियमित करे। Paragraph change. उधर से जो माननीय सदस्य बोलते हैं वे बातें करीब करीब वही करते हैं जो हम कर रहे हैं। दोनों में कोई फ़र्क नहीं है। वे भी कहते हैं कि महँगाई है, बेकारी है और हालत ख़राब है। सरकार की ओर से भी हर एक भाषण को इसी वाक्य से शुरू किया जाता है कि उसे विरासत में खराब हालत मिली है जिसे सुधारने में समय लगेगा। मैं निवेदन करना चाहता हूँ कि सरकार एक समय निश्चित कर दे कि वह कब इस पहले वाक्य को बोलना छोड़ देगी। हम सरकार का विरोध नहीं करेंगे। वह हमें भाषण लिख कर दे और बता दे कि हमें क्या करना है। हम वैसे ही इस सदन में और जनता के सामने बोलेंगे, लेकिन वह देश की हालत को सुधारे। आज चारों ओर हालत बिगड़ रही है। आज गाँवों में कोई व्यवस्था नहीं है। सरकार हम लोगों को कब तक दोष देती रहेगी? यदि हालत ना सुधरी तो वे लोग भी डूबेंगे, हम लोग भी डूबेंगे और लोकतंत्र भी डूबेगा। आज गाँवों में हालत बहुत गंभीर रूप से बिगड़ रही है। मैं बड़ी ज़िम्मेदारी और गंभीरता के साथ यह बात कह रहा हूँ। आखिर सरकार का और हमारा काम एक ही है। कुछ लोग उधर बैठे हैं और हम इधर बैठे हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पैराग्राफ चेंज हालत सब और सब ओर से खराब है। बिजली खराब है, कोयला खराब है, तेल नहीं मिल रहा है, किसानों के काम सब तरफ़ से रुके हुए हैं। गाँवों के अंदर इतनी महँगाई बढ़ रही है कि गरीबों के प्राण निकल रहे हैं और आगे यह महँगाई और भी बढ़ेगी। अनाज का उत्पादन कम हो गया है, भाव अभी ऊँचे हो रहे हैं, आगे और भी ऊँचे होंगे। आप फिर कहेंगे कि आयात से बिल बढ़ रहे हैं, पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ गए हैं, तो आप मुसीबत में फंस गए हैं। आप मुसीबत में फंसते हैं तो हमें भी खुशी नहीं होती है, इसलिए आप गंभीरतापूर्वक सोचें, कुछ हमसे सहायता लेना चाहते हैं तो लें, जिस तरह से भी लेना चाहते हैं लें। आप जैसा कहेंगे वैसा हम जनता से जाकर कहेंगे। अंत में मैं निवेदन करना चाहता हूँ कि आप राजस्थान के लिए अवश्य कुछ करें। स्टॉप।